चैप्टर दोस्त हमारा बायोमोलिक्यूल्स। तो बायोमोलिक्यूल्स में आज हम लोग Carbohydrate के बारे में पढ़ेंगे। यूनिट फोर्टीन हमारे दोस्त हैं बायोमोलिक्यूल्स, जो तीन से चार नंबर का है चैप्टर। तो सबसे पहले हम लोग Biomolecule के बारे में पढ़ेंगे। तो बायो का मतलब हो गया जीवित प्राणी, और जीवित प्राणी किसमें उपस्थित रहेगा? मॉलिक्यूल में। तो उसी को क्या बोलते हैं? Biomolecule. तो जीवित प्राणी उपस्थित है मॉलिक्यूल्स में। पॉइंट नंबर टू, Biomolecule एक रासायनिक यौगिक है जो पाया जाता है जीवित प्राणी में। उदाहरण हो गया carbohydrates, proteins, lipids, nucleic acids, vitamins, hormones. ये हमारा क्या बायोमोलिक्यूल्स का एग्जाम्पल। जीवन को आगे बढ़ाने के लिए अनिवार्य है बायोमोलिक्यूल्स। बायोमोलिक्यूल्स बना हुआ है carbon, hydrogen, oxygen, nitrogen, phosphorus और सल्फर से। कार्बोहाइड्रेट्स, तो कार्बो का मतलब हो गया कार्बन और हाइड्रेट्स का मतलब हो गया वाटर। वह कार्बन जो वाटर के साथ हो उसको क्या बोलते हैं? कार्बोहाइड्रेट्स। कार्बन जुड़ा हुआ है वाटर के साथ उसको बोलते हैं कार्बोहाइड्रेट्स। तो कार्बोहाइड्रेट्स का जनरल फार्मूला हो गया C N H two N O N. इसी को लिख सकते हैं C N H two O का होल एन, जहाँ पर एन हमारा क्या है? कार्बन आइटम की संख्या। आइए एग्जाम्पल देखते हैं। सबसे पहला एग्जाम्पल हमारा क्या है? ग्लूकोज। तो ग्लूकोज का molecular formula C six H twelve O six, जो C N H two N O N के फार्मूला पर बेस्ड है। जहाँ एन क्या नंबर ऑफ कार्बन, जो छः कार्बन लिए तो एन के जगह छः बैठा दिए, छः का डबल कर दिए तो हाइड्रोजन बारह हो गया, और एन के जगह छः लिए तो ऑक्सीजन छः हो गया। अब देखिए दोस्त, इसी ग्लूकोज के फार्मूला को C N H two O को होल एन पर बेस्ड करते, एन का हो गया कार्बन का संख्या, तो कार्बन का संख्या छः लिए, वाटर था तो वाटर लिख दिए, और एन के जगह छः कार्बन लिए तो यहाँ भी छः यूज किए, तो C six H two O का होल सिक्स ग्लूकोज का एक और फार्मूला हो गया। राइबोज का molecular formula C N H two N O N पर बेस्ड है, तो कार्बन का नंबर पाँच है तो एन के जगह पाँच बैठाएं तो सी फाइव हो गया, फिर एन के जगह पाँच बैठाएं तो एच टेन हो गया, फिर ओ के जगह एन के जगह पाँच बैठाएं तो ओ फाइव हो गया। तो इस तरह राइबोज का मॉलिक्यूलर फार्मूला हो गया C five H ten O five. इसका एक और फार्मूला है C N H two O का होल एन, तो एन के जगह पाँच कार्बन बैठाएं तो सी फाइव हो गया, वाटर के लिए वाटर लिख दिए, एन के लिए एन के जगह पाँच बैठाएं तो फाइव हो गया, तो फॉर्मूला हो गया C five H two O का होल फाइव।
यहाँ पर कुछ यौगिक हैं जो नहीं है कार्बोहाइड्रेट्स, लेकिन लिखा जा सकता है कार्बन के साथ वाटर को जोड़कर। एग्जाम्पल, सबसे पहला एग्जाम्पल क्या है? एसिटिक एसिड। तो एसिटिक एसिड का मॉलिक्यूलर फॉर्मूला हो गया तो C H three C double bond O H. तो इसको C N H two N O N के फॉर्मूला पर सजाया जा रहा है। कार्बन दो है तो सी टू लिख दिए, हाइड्रोजन का चार आइटम है तो हाइड्रोजन चार लिख दिए, ऑक्सीजन का दो आइटम है तो ओ टू लिख दिए। इसका कंडेंस फॉर्मूला हो गया C two H two O का होल टू। ये दोस्त हमारा लैक्टिक एसिड, तो लैक्टिक एसिड का मॉलिक्यूलर फॉर्मूला हो गया C H three C H के ऊपर है ओ एच लगा हुआ, सी एच से जुड़ा हुआ कार्बोक्सिलिक एसिड, तो ये हो गया हमारा lactic acid. Lactic acid milk में पाया जाता है। एक कार्बन, दो कार्बन, तीन कार्बन तो सी थ्री लिख दिए, एक हाइड्रोजन, दो हाइड्रोजन, तीन, पाँच हाइड्रोजन, एक छः हाइड्रोजन तो एच सिक्स लिख दिए, दो ऑक्सीजन, एक, तीन ऑक्सीजन के लिए ओ थ्री लिख दिए। इसका देखिए, इसका जो है सो C N H two O के होल एंड फार्मूला पर सेट करते C three H two O का होल थ्री बन गया। फॉर्मल्डिहाइड का molecular formula A C H O, तो एक कार्बन तो एक कार्बन लिख दिए, एक एक दो हाइड्रोजन तो एच टू लिख दिए, एक ठो ऑक्सीजन था तो एक ठो ऑक्सीजन लिख दिए, तो C H two O formaldehyde का कंडेंस फार्मूला है। अगर इसको C N H two O के होल एंड फार्मूला पर सेट कर दो तो सी एच टू ओ बन जाता है। यहाँ पर कुछ पदार्थ हैं जो कार्बोहाइड्रेट हैं लेकिन नहीं लिखा जा सकता है कार्बन के साथ वाटर को जोड़कर। उदाहरण है पहला हमारा सुक्रोज। सुक्रोज को प्यार से क्या बोलते हैं? शुगर। तो शुगर का मॉलिक्यूलर फॉर्मूला हो गया C twelve H twenty two O eleven. B हमारा एग्जाम्पल है दोस्त रेमनोज, मतलब रेमनोज। तो रेमनोज का मॉलिक्यूलर फॉर्मूला हो गया C six H twelve O five, जहाँ पर कार्बन छः है, हाइड्रोजन बारह और ऑक्सीजन पाँच है, उसको क्या बोलते हैं? Rhamnose. Deoxyribose C five H ten O four, carbon पाँच है, हाइड्रोजन दस है, ऑक्सीजन चार है, उसको क्या बोलते हैं? डीऑक्सीराइबोज। कार्बोहाइड्रेट्स का आधुनिक परिभाषा ऑप्टिकली एक्टिव पदार्थ जो धारण कर रहा है पॉलीहाइड्रोक्सी एल्डिहाइड और पॉलीहाइड्रोक्सी कीटोन को, उसको क्या बोलते हैं? कार्बोहाइड्रेट। तो एल्डिहाइड का मतलब हो गया जो C H O functional group रखता हो, पॉली का मतलब हो गया एक से ज़्यादा ओ एच ग्रुप रखने वाला को क्या बोलते हैं? Polyhydroxy aldehyde. Ketone का मतलब हो गया डाइवैलेंट कीटो ग्रुप को रखने वाला। पॉली का मतलब हो गया मोर देन वन और हाइड्रोक्सी का मतलब हो गया ओ एच ग्रुप, जिसके पास कीटोन फंक्शनल ग्रुप हो और एक से ज़्यादा हाइड्रोक्सी फंक्शनल ग्रुप हो मतलब ओ एच ग्रुप, तो उसको क्या बोलते हैं? Polyhydroxy ketone.
एग्जाम्पल तो देखिए दोस्त, बीच वाला कार्बन के पास एक तो ओ एच फंक्शनल ग्रुप लगा हुआ और एक तरफ हाइड्रोजन ग्रुप, और नॉन टर्मिनल कार्बन के ऊपर में लगा हुआ एक एल्डिहाइड फंक्शनल ग्रुप, और बीच वाला कार्बन के नीचे में लगा है C H two O H group, तो उसको क्या बोलते हैं, ग्लिसरल्डिहाइड। बीच वाला कार्बन हमारा क्या है, कीटो ग्रुप, तो ये हमारा कीटो ग्रुप, तो कीटो ग्रुप के बीच एक बॉन्ड, दो बॉन्ड, दो ठो बॉन्ड खाली है, तो ऊपर वाला जो बॉन्ड खाली है उधर लगा दिए C H two O H group, और नीचे वाला जो बॉन्ड खाली है उधर भी लगा दिए C H two O H group. तो एक एक दो, दो ठो हाइड्रोक्सी ग्रुप है तो डाई हाइड्रोक्सी लिख दिए, एक एक दो कार्बन के लिए कॉमन नेम एसिड लिख दिए, और ओ के लिए ओन, कीटोन है तो ओन लिख दिए, तो नाम हो गया डाई हाइड्रोक्सी एसीटोन। छः ठो कार्बन है, एक कार्बन, दो कार्बन, तीन कार्बन, चार कार्बन, पाँच कार्बन, छः कार्बन, क्योंकि हम लोग जानते हैं कि ग्लूकोज का मॉलिक्यूलर फॉर्मूला था C six H twelve O six, तो छः ठो कार्बन है, तो सबसे टॉप वाला कार्बन के पास क्या है, एल्डिहाइड फंक्शनल ग्रुप, और नीचे लगा हुआ C H two O H group, तो यहाँ ऑक्सीजन था तो यहाँ पर ओ एच लगा दिए, और ओ एच के अपोजिट में एक हाइड्रोजन लगा दिए, फिर यहाँ पर एक बार हाइड्रोजन लगाएं और इसके अपोजिट में ओ एच ग्रुप, फिर से यहाँ ओ एच ग्रुप लगाएं, फिर यहाँ हाइड्रोजन लगाएं, फिर यहाँ ओ एच ग्रुप लगाएं, फिर हाइड्रोजन ग्रुप लगाएं, लास्ट में C H two O H लगा दिए। तो aldehyde carbon containing functional group दोस्तों बोलता है एल्डिहाइड हम जहाँ खड़े होते हैं वहीं से नंबरिंग शुरू होता है, तो एक कार्बन, दो कार्बन, तीन कार्बन, चार कार्बन, पाँच कार्बन, छः कार्बन, ये हो गया इसका प्रॉपर नेमिंग करने का तरीका। आज हम लोग नोट पढ़ेंगे दोस्त जो एग्जाम में आएगा। वह सबस्टांस, वह पदार्थ जो उत्पन्न करता हो पॉलीहाइड्रोक्सी एल्डिहाइड और कीटोन को वाटर से प्रतिक्रिया करने के बाद, उसको क्या बोलते हैं, Carbohydrate. तो एल्डिहाइड का मतलब हो गया जो एल्डिहाइड फंक्शनल ग्रुप रखता हो, पॉली का मतलब हो गया एक से ज़्यादा, और हाइड्रोक्सी का मतलब हो गया हाइड्रोक्सी फंक्शनल ग्रुप रखने वाला। तो एक ऐसा एल्डिहाइड फंक्शनल ग्रुप जो एक से ज़्यादा हाइड्रोक्सी फंक्शनल ग्रुप रखता हो उसको बोलते हैं पॉलीहाइड्रोक्सी एल्डिहाइड। और जो एक ऐसा कीटोन फंक्शनल ग्रुप जिसके पास एक से ज़्यादा हाइड्रोक्सी फंक्शनल ग्रुप हो उसको बोलते हैं पॉलीहाइड्रोक्सी कीटोन। और हाइड्रोलाइसिस का मतलब कि वाटर के साथ रिएक्शन करना। अब एग्जाम्पल देखते हैं दोस्त, जब सुक्रोज प्रतिक्रिया करता है वाटर के साथ तब मेन प्रोडक्ट के रूप में ग्लूकोज और फ्रुक्टोज का फॉर्मेशन करता है। तो सुक्रोज हमारा क्या है, एक तरह का Carbohydrate. जब स्टार्च प्रतिक्रिया करता है वाटर के साथ तो बनाता है मेन प्रोडक्ट के रूप में ग्लूकोज। तो स्टार्च है हमारा Carbohydrate. Carbohydrate का वर्गीकरण, Carbohydrate जिस तरह मेरे क्लास के तीन ठो रैंक है, first rank, second rank, third rank, उसी तरह Carbohydrate का भी तीन ठो रैंक है। पहला है हमारा वाटर के साथ रिएक्शन करने के आधार पर, दूसरा है स्वाद के आधार पर, तीसरा है प्रकृति के आधार पर।
सबसे पहले दोस्तों हम लोग वाटर के साथ रिएक्शन करने के आधार पर हम लोग देखेंगे। तो पहला है हमारा मोनोसैकराइड्स, दूसरा है ओलिगोसैकेराइड्स और तीसरा क्या पॉलीसैकेराइड्स। तो सैकराइड का मतलब हो गया शुगर, सैकराइड का मतलब हो गया शुगर और सैकराइड का मतलब क्या हो गया शुगर। स्वाद के आधार पर दो प्रकार का है, शुगर और दूसरा नॉन शुगर। Carbohydrate प्रकृति के आधार पर दो प्रकार का, पहला है रिड्यूसिंग शुगर और दूसरा है हमारा नॉन रिड्यूसिंग शुगर।